लिखने में आया है आज कल कि बुखार के बाद पिलिहा और यक्रित विर्धी यानि की लिवर और स्प्लीन की विर्धी बहुत ही कॉमन समश्या बन गई है जिसके कारण बाद में अनीमिया की समश्या हो जाती है तो आज एक ऐसी प्लांट की चर्चा करेंगे जो इन सब रहे होंगे वाइट फूल वाला चित्रक है इसको प्लम्बेगो जलेनिका कहते हैं और यह है वाइट लीवर्ट के नाम से भी आप लोग इसको जानते हैं चित्रक की तीन स्पीसिज भारत में पाई जाती हैं जा सफेद फूलों वाला और लाल फूलों वाला और परपल लेंगे जिसको आप प्लम्बेगो जलेनिका और यह प्लमबा जीनेसी फैमिली का है इसके ग्लैंडूलर हेर्स हैं और इसका जो यह पेरिनियल स्रब है तीन से छे फिट तक हुचाई इसकी हो जाती है सिंपल इसके लिव्ज हैं इसका एंटी बैक्टिरियल एंटी फंगल और यह सारी एक्टिविटी यह जो जितनी भी सो करता है यह लिवर को रेमेडियेशन के माध्यम से सो करता है और लेप्रोसी में भी इसका विसेस उप्योग किया जाता है विविन परकार के कुछ रोगों में और सुरियस में भी इसकी काफी अच्छी एक्टिविटी देख तो इसके तिक्त जो इसका टेस्ट है उसके लिए रेस्पोंसिबल होते हैं और लिवर रेमेडियेशन में हेल्प करते हैं क्लोरो प्लमबाजिन और प्लमबाजिक कैसे इसके अलावा इसमें टेरक्साइस्टिरॉल भी पाया जाता है और इलिप्टिनॉन और प्रोटियेज यह दो ऐसे मेटाबोलाइट हैं जो एंजाइम रेगुलेशन और मेटाबोलिक डिस्ट्रबेंस को सही करते हैं अब हम बात करें तो जो विशमजवर होता है उसमें हमें क्या करना चाहिए इसकी जो मूल होती है यानि कि जो इसके रूट होती है उसका पावडर बनाकर नॉर्मल जो जल है याने कि ना गरम ना ठंडा साधान ताप क्रम के पाने के साथ 2 ग्राम सुभा और साम लेना चाहिए और कुष्ट रोगों में हमें क्या करना चाहिए इसके चून का सेवन करना चाहिए लेकिन उसके अलावा इसके जो मूल का जो पाउडर है उसको गोमुत्र के साथ मिलाकर लेब भी करना चाहिए कुष्ट रोगों के निवारन के लिए सुरियस के समस्या हो सुरियस के लिए उ के चून को डाल कर और फिर उससे हमें मालिस करने चाहिए इस प्रकार से यह हमारे लिवर के माध्यम से विभिन प्रकार की स्किन डिसोर्डर को और अगनीमंद की समस्या बहुत कॉमन है बुखार के बाद या फिर वैसे भी एजिंग के समय या फिर आजकल तो यंग एज में बैठे रहने का कारी रहता है तो हम लोग खाना पीना खातो लेते हैं लेकिन डाइजिस्टू कैपसिटी बहुत कम हो जाती है ऐसी समस्याओं के निवारन के लिए चित्रक बाई बिडंग और मोथा मोथे का चून मिलाकर पांच ग्राम दिन में दो बार इसका नॉर्मल पा पारण बने हुई अनीमिया का भी निराकरन करता है और अगर अर्ष की समस्षा भी होती है क्योंकि अर्ष भी जो है डाइजिस्टू सिस्टम से जुड़ा हुआ एक ऐसा डिसोर्डर कहेंगे इसको हम डिसीज तो बिल्कुल भी नहीं कहेंगे यह क्या करता है इसकी मूल का आप पाउडर बना लीजिए और पाउडर बना कर इसका सेवन कीजिए इसके साथ इसकी मूल का आप क्या करेंगे इसकी मूल का आप फ्यूम लेंगे फ्यूम को देना है फ्यूम का मतलब है कि इसका आप धूमन लेंगे तो देर देर अर्ष की समस्षा का भी यह असानी से करता है ध्याने रखना है साथियों इसके अंदर गर्वशन को चक इसकी प्रोपर्टी होती है तो प्रिग्नेंट विमेन इसका सिवन ना करें क्योंकि यह अबोर्टिव हो सकता है फिर मिलेंगे नई प्लांट के साथ प्लांट पसंद आया तो आप इसको सेर कीजिए अगर कि कि लोग के निराकरण के लिए आपको कुई सलह या प्रामर्स कर सकता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट सेर कर सकते हैं धन्यवाद